तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री क्या है। हमको बोल रखा है कि find the equation of the tangent line to the curve, ठीक है, मतलब इसके ऊपर अपने को टेंजेंट निकाला which is parallel to the line. Okay ठीक है, देखो अभी तक अपने को क्या था कि हमको एक पॉइंट दिया जाता था और हमसे बोल, देखो हमको एक पॉइंट दिया जाता था और एक कर्व दिया जाता था, हमसे बोलता था कि उस पर टेंजेंट निकालो, ठीक है। तो हम क्या करते थे, स्लोप निकालते थे उस जगह का और फिर उसके इक्वेशन निकाल देते थे। अब हमको क्या किया है कि हमको देखो ये लाइन दे दी है पैरेलल, तो अपने पास स्लोप गिवन है। अब स्लोप से हम इस पर पॉइंट निकालेंगे किस किस जगह पे ये पॉइंट मतलब ये स्लोप आएगा, ठीक है, और फिर उसके बाद फिर हम इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालेंगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो बताओ ये स्लोप कितना हो जाएगा, four x minus two y plus three equals to zero. तो इस लाइन की स्लोप निकालेंगे, इस तरीके डिफ्रेंशिएट कर लो, चाहे y equals to m x plus c वाला फॉर्मेट ले लो, जैसे two y is equals to four x plus three हो जाएगा, तो y क्या आ जाएगा अपना, y आ जाएगा two x plus three by two. तो देखो अपना स्लोप क्या आ गया, y equals to m x plus c हो गया ना, तो स्लोप अपना क्या आ गया टू, ठीक है, स्लोप आ जाएगा टू। तो अपने को यही निकालना है और यही अपनी d y by d x की वैल्यू होनी चाहिए। तो देखते हैं क्या आ जाएगा, y equals to root five x minus three by minus two, d y by d x करते हैं तो रूट को डिफ्रेंशिएट करते हैं तो पहले तो वन बाई टू आता है, फिर डिनोमिनेटर में रूट चला जाता है और फिर रूट के अंदर का डिफ्रेंशिएशन होता है, तो ये तो फाइव बच जाएगा, यहाँ आ जाएगा माइनस टू, नहीं माइनस टू क्यों आएगा, ये तो जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ये अपने को कहाँ का निकालना है, इस पॉइंट का निकालना है जहाँ पे टू हो, तो d y by d x की वैल्यू क्या हो जाएगी टू, यहाँ पे आ जाएगा फाइव बाई टू, यहाँ आ जाएगा root five x minus three, ठीक है। तो देखो यहाँ पे करो तो यहाँ पे देखो क्या आ जाएगा, five x minus three, root five x minus three और आ जाएगा अपना फाइव बाई फोर। अब देखो दोनों साइड स्क्वायरिंग करो, देखो क्या हो जाएगा, फाइव एक्स माइनस थ्री आ जाएगा और यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई सिक्सटी। तो देखो फाइव एक्स क्या आ गया अपना, twenty five by sixteen plus three, L C M लेकर करो क्या आता है, सिक्सटी थ्री से फोर्टी एट हो जाएगा, फोर्टी एट प्लस ट्वेंटी फाइव कितना होता है seventy three, seventy three by sixteen. तो अपने एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी seventy five by eighty, x आ गया अपना ये। चलो वाई कोऑर्डिनेट निकालते हैं, कैसे निकालोगे सर, जो अपने पास इक्वेशन गिवन है ना, ये वाली ये वाली इक्वेशन गिवन है, इसमें पुट कर रहे हैं, ठीक है। तो y is equals to root five x, x की वैल्यू क्या आई है seventy five by eighty minus three minus two, देखो क्या बनता है, y is equals to, देखो ये फाइव टाइम कट जाएगा, सिक्सटीन आ जाएगा, फिर सिक्सटीन थ्री से माइनस फोर्टी एट हो जाएगा, तो seventy five minus forty eight by sixteen minus two, देखो ऊपर क्या बन जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो आ जाएगा अपना root twenty five by sixteen हो जाएगा, तो वो क्या होता है five by four minus two. और बताओ वाई क्या आ जाएगा, फिर वाई आ जाएगा फोर टू जा एट, तो ये आ जाएगा माइनस थ्री बाई फोर। तो बताओ अपना कोऑर्डिनेट क्या हो गया, अपना जो पॉइंट था वो हो जाएगा अपना seventy five by eighty comma minus three by four, और अपना स्लोप क्या था इस जगह का, स्लोप था अपना टू। तो अब तो ईजी है, अब इक्वेशन निकाल लिया, बस निकाल लो, ठीक है। तो चलो निकालते हैं, देखते हैं क्या बनेगा। तो अपना इक्वेशन का कैसे निकालते हैं, y minus y one equals to m x minus x one करके, ठीक है।
तो y minus y one, minus y one तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, थ्री बाई फोर हो जाएगा। यहाँ स्लोप क्या है अपना two, x minus x one यानी माइनस सेवेंटी फाइव लिख दिया है मैंने, देखो गलती से सेवेंटी थ्री बाई एटी होगा, ठीक है, सेवेंटी थ्री बाई एटी। अब करो यहाँ पे देखो एलसीएम लो तो क्या क्या हो जाएगा, फोर वाई प्लस थ्री नीचे फोर, सॉरी बहुत गंदा फोर बन गया, ठीक है। यहाँ आ जाएगा टू का मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा टू, अच्छा टू का मल्टीप्लाई क्यों करना, एक काम करो एलसीएम लो, ठीक है, टू यहाँ आ जाएगा eighty x minus seventy three और डिनोमिनेटर में एटी, ठीक है। तो देखो ये टू से कट जाएगा फोर्टी टाइम्स और यहाँ पे ये फोर से कट जाएगा टेन टाइम्स, तो टेन का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो इधर तो क्या हो जाएगा ten y plus thirty is equals to eighty x minus seventy three, इधर ले आओ तो क्या बन जाएगा, अच्छा टेन नहीं होगा सॉरी फोर्टी होगा, है ना। तो यहाँ आ जाएगा देखो forty y minus eighty x और सेवेंटी थ्री प्लस थर्टी कितना हो जाएगा one zero three is equals to zero. तो ये अपना क्या आ गया इक्वेशन ऑफ रिक्वायर्ड टेंजेंट, ठीक है।